आज के वीडियो का टॉपिक है automatically send WhatsApp messages on subscription expiration. सिखाऊंगा आप लोगों को कि कैसे आप अपने उन सभी कस्टमर्स को WhatsApp पे मैसेज सेंड कर सकते हैं जिनका भी subscription expire हो गया है आपके एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट से रिलेटेड। ओके, तो ये ऑटोमेशन मैंने सेट किया है Pabbly subscription billing और WhatsApp के बीच में, जिसमें क्या होता है, जब भी मेरे Pabbly subscription billing के अंदर मौजूद किसी प्रोडक्ट का subscription expire होता है, किसी भी कस्टमर का जिसने सब्सक्रिप्शन लिया था उसका subscription expire होता है, तो ऑटोमेटिकली इंस्टेंटली उस कस्टमर को उसके WhatsApp पे मेरी तरफ से एक मैसेज जो है सेंड हो जाता है कि सर आपका जो इस प्रोडक्ट का सब्सक्रिप्शन है वो एक्सपायर हो गया है, कृपया करके उसको रिन्यू करा लिए। और रिन्यू कराने के लिए जो लिंक है साथ ही साथ उसको लिंक भी मिलती है, जिस पे क्लिक करके सीधे जाके वो अपने सब्सक्रिप्शन को रिन्यू कर सकता है। पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी, आपको कुछ भी नहीं करना है, सॉफ्टवेयर खुद ब खुद ये प्रोसेस करेगा। और कैसे ये ऑटोमेशन सेट करना है ये मैं बताऊंगा, पूरी प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप अभी अपनी स्क्रीन पर। ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A B B L Y Pabbly dot com. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना फ्री अकाउंट बना चुका हूं, that's why मैं क्लिक करूंगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूंगा एक्सेस नाउ पर। एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। डैशबोर्ड ओपन हो गया है। राइट हैंड साइड पे क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन है, क्लिक करके मैं अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। मैं एक सिंपल सा नाम दे देता हूँ, Pabbly subscription subscription billing to WhatsApp. मैंने एक सिंपल सा नाम दिया है, आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है मेरा, मैं चाहता हूं कि मेरे Pabbly subscription billing के अंदर जब भी कोई कस्टमर अपना सब्सक्रिप्शन, जिस भी जिस भी कस्टमर का subscription expire हो, तो ऑटोमेटिकली उस कस्टमर को इंस्टेंटली उसके WhatsApp पे एक मैसेज सेंड हो जाए कि आपका जो सब्सक्रिप्शन है वो एक्सपायर हो गया है, कृपया करके उसको आप रिन्यू करा लिए वगैरह वगैरह। इस तरह का एक ऑटोमेटेड मैसेज जो है मेरे कस्टमर को सेंड हो जाए उसके WhatsApp पे। ऐसा ऑटोमेशन मैं चाहता हूँ। तो ऐसा ऑटोमेशन सेट करने के लिए मुझे अपनी फर्स्ट एप्लीकेशन में सबसे पहले चूज करना होगा Pabbly subscription billing को, है ना। यहाँ पे मैंने Pabbly subscription billing का यूज़ कर रहा हूँ, आप किसी अदर सर्विस का भी यूज़ कर सकते हैं जो कि बिलिंग का काम करती है। ओके, तो यहाँ पे मैंने चूज़ कर लिया है अपना सॉफ्टवेयर। देन आऊँगा ट्रिगर इवेंट में और चूज़ करूँगा subscription expire को। ओके, तो ये रहा सबसे नीचे subscription expired वाला हमारा ट्रिगर इवेंट, तो मैंने इसको चूज कर लिया है। Then webhook URL Pabbly Connect ने मुझे दिया है, जिसको मैं कॉपी करूंगा और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए इंटीग्रेट कर दूंगा अपने Pabbly subscription billing को Pabbly Connect से। तो इंटीग्रेट करने के लिए चलना होगा हमें हमारे अकाउंट पे।
तो ये है मेरा Pabbly subscription billing का अकाउंट। इंटीग्रेट करने के लिए सबसे पहले मैं नीचे स्क्रॉल करूंगा और सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करूंगा। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद एक न्यू विंडो ओपन हो गई है। लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे मेरे सामने ऑप्शन है वेबहुक्स का, क्लिक करूंगा वेबहुक्स पे। वेबहुक्स पे क्लिक करने के बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे ऑप्शन है ऐड वेबहुक का, मैं क्लिक करूंगा ऐड वेबहुक पे। देन यहाँ पे मैं अपनी वेबहुक को एक नाम दे दूंगा, तो मैं एक नाम दे देता हूँ सिंपल सा subscription, subscription expired, okay expire, ठीक है, फाइनल, ठीक है। मैंने एक सिंपल सा नाम दिया है सब्सक्रिप्शन एक्सपायर फाइनल। आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। सेलेक्ट प्रोडक्ट के अंदर हमें वो अपना प्रोडक्ट चूज़ कर लेना है, जिस भी प्रोडक्ट पे हम चाहते हैं कि वो एक्सपायर हो जब भी कस्टमर का, तो उसको message सेंड हो। तो यहाँ पे मैं चाहता हूँ मेरा एक प्रोडक्ट है Netflix watch movies and TV shows online, ये वाला मेरा प्रोडक्ट है। इसका सब्सक्रिप्शन जब भी किसी कस्टमर का एक्सपायर हो तो उसको WhatsApp message send हो, दैट्स वाई मैं चूज़ करूँगा मेरा ये वाला प्रोडक्ट। तो आपके जो भी प्रोडक्ट्स हों जिनके लिए भी आप ऑटोमेशन सेट करना चाह रहे हैं वो प्रोडक्ट आप चूज़ कर सकते हैं, सिंपल। देन यहाँ पे आ जाऊंगा, यहाँ से आप प्लान भी चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं इस वाले प्रोडक्ट के अंदर मैंने अपने दो प्लान रखे हैं, स्टैंडर्ड प्लान और एक basic plan for mobile user. Okay, तो मैं चाहता हूँ सभी प्लान्स के लिए ये ऑटोमेशन वर्क करे, दैट्स वाई मैंने चूज़ कर लिया ऑल प्लान। ओके, देन यहाँ पे वेबहुक यूआरएल ये मुझसे मांग रहा है, तो Pabbly Connect ने जो वेबहुक यूआरएल दी है वो कॉपी करूंगा, वापस आऊंगा, सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। ओके, देन नीचे स्क्रॉल करूंगा और सब्सक्रिप्शन के अंदर जाके जो ये वाला इवेंट है जिसका नाम है सब्सक्रिप्शन एक्सपायर, इसको चेक इन कर दूंगा, सिंपल। देन नीचे स्क्रॉल करके क्लिक करूंगा सेव पे, तो मेरा जो कनेक्शन है Pabbly Connect के साथ Pabbly subscription billing का वो सक्सेसफुली हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं कनेक्टेड है, है ना। अभी यहाँ पे शो हो रहा है waiting for webhook response, means अभी जब भी कोई हमारा नेट्रिक्स का सब्सक्रिप्शन एक्सपायर होगा किसी भी कस्टमर का, तो ऑटोमेटिकली Pabbly Connect उस एक्सपायर सब्सक्रिप्शन की डिटेल्स अपने पास यहाँ पे कैप्चर कर लेगा। तो मैं चल के सबसे पहले तो आपको चेक करा देता हूँ अपना प्रोडक्ट। ओके, सो मैं प्रोडक्ट्स पे क्लिक करूंगा तो आप देख पाएंगे यहाँ पे मैंने दो प्रोडक्ट्स, एक प्रो, तीन प्रोडक्ट्स हैं मेरे पास, नेट्रिक्स, एक फिटनेस एकेडमी और पीएचपी कोर्स, है ना। तो मैंने जो ऑटोमेशन सेट किया वो नेट्रिक्स के लिए किया है। इसके अंदर दो प्लान्स हैं जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ, है ना। तो अभी मैं आ जाता हूँ कहाँ पे, सब्सक्रिप्शन पे, है ना। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे अभी रिसेंटली एक सब्सक्रिप्शन, एक सब्सक्राइब किया है हमारे पास एक कस्टमर ने, जिसका नाम है, जिसका ईमेल एड्रेस है demo at the rate Pabbly tuts dot com, है ना। ओपन करके दिखा देता हूँ, है ना। तो ये उसकी डिटेल्स है, नाम है कस्टमर का डेमो कस्टमर, जो कि लाइव है, अभी एक्सपायर नहीं है, है ना। तो मैं इसको बैक एंड से भी एक्सपायर करता हूँ, तो जैसे ही ये जो सब्सक्रिप्शन है इस कस्टमर का एक्सपायर होगा तो Pabbly Connect तुरंत उसकी डिटेल्स यहाँ पे अपने पास कैप्चर कर लेगा।
तो मैं वापस आ जाता हूँ अपने अकाउंट पे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मेरे सामने अकाउंट है, अभी तो ये कस्टमर लाइव दिखा रहा है। ओके, तो फिर से आता हूँ सब्सक्रिप्शन पे। अभी मैंने अपनी टीम को इन्फॉर्म कर दिया है, तो वो अभी इस कस्टमर को एक्सपायर कर रहे हैं बैकएंड से। ओके, तो हम वेट करते हैं दो सेकंड। ओके, तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे डेमो कस्टमर का जो सब्सक्रिप्शन है वो एक्सपायर करवा दिया गया है, एक्सपायर हो गया है। अब हम चल के चेक करते हैं Pabbly Connect ने इसकी डिटेल्स कैप्चर की कि नहीं। तो यस, यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया और जैसा कि आप देख रहे हैं इवेंट टाइप जो कि हमने सेलेक्ट किया था subscription expire, तो जैसे ही वो subscription expire हुआ Pabbly Connect ने उसकी सारी डिटेल्स अपने पास यहाँ पे कैप्चर कर ली हैं। तो हमारे सामने सारी की सारी डिटेल्स है। नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं जो प्लान था basic plan for mobile user, okay, वो प्लान था कस्टमर का जो एक्सपायर हुआ है। ओके, then नीचे और स्क्रॉल करते हैं तो हमें कस्टमर की डिटेल्स भी यहाँ पे मिल जाएंगी सक्सेसफुली। और नीचे आता हूँ तो ये रहा कस्टमर का फ़ोन नंबर, उसका लास्ट नेम, उसका फर्स्ट नेम, उसका ईमेल एड्रेस, सारी डिटेल्स Pabbly Connect ने यहाँ पे कैप्चर कर ली हैं अपने पास तुरंत। ओके, तो इसकी प्रेजेंस, इस डेटा की प्रेजेंस बता रही है कि हमारा जो ऑटोमेशन है वो एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कनेक्शन एकदम परफेक्ट वर्क कर रहा है Pabbly subscription billing और Pabbly Connect के बीच में, है ना। तो अब जब भी कोई subscription expire होगा नेट रिस्क से रिलेटेड तो Pabbly Connect उसकी डिटेल्स यहाँ पे अपने पास कैप्चर कर लेगा। अब मैं चाहता हूँ कि जो कस्टमर है जिनका subscription expire हुआ है, जिनका नाम है डेमो कस्टमर, उनको उनके WhatsApp पे मेरी तरफ से, उनका ये जो WhatsApp नंबर है इनको मेरी तरफ से एक WhatsApp message ऑटोमेटिकली सेंड हो जाए, है ना, जिसमें सारी डिटेल्स। ओके, सो ऐसा ऑटोमेटिकली करवाने के लिए मुझे नीचे स्क्रॉल करना होगा, अपनी सेकेंड एंड लास्ट एप्लीकेशन में चूज करना होगा WhatsApp Cloud API को। WhatsApp Cloud API की हेल्प से ही मैं WhatsApp message send करूंगा। Then action event पे आऊंगा और क्लिक करूंगा सेंड टेम्पलेट मैसेज को, क्लिक करूंगा कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए। देन उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शंस पे एक न्यू कनेक्शन के लिए मुझे चाहिए token, phone number ID, WhatsApp business account ID, तीनों मुझे मेरे WhatsApp Cloud API के सेटअप पे मिल जाएंगे। तो ये है मेरा WhatsApp Cloud API का सेटअप। इफ अगर आपने अभी तक कोई सेटअप नहीं किया है तो आप मेरा एक वीडियो देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो उस वीडियो में मैंने सिखाया है कि कैसे आप फुल सेटअप कर सकते हैं अपने WhatsApp Cloud API का। दूसरी बात, यहाँ पे हमें एक एक्सेस टोकन मिलता है जो कि टेम्परेरी होता है, एक दिन में एक्सपायर हो जाता है, दैट्स वाई हमारे किसी काम का नहीं होता है। तो इसी वजह से मैंने ये प्रॉब्लम भी सॉल्व कर दी है। इसके लिए मैंने एक और पर्टिकुलर वीडियो बनाया, उस वीडियो का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लेना। उसमें मैंने सिखाया है कि कैसे परमानेंट एक्सेस टोकन जनरेट करना है, है ना, और उसकी हेल्प से आप कभी भी किसी भी समय अपना कनेक्शन बना सकते हैं जो कभी एक्सपायर नहीं होगा। फिलहाल मैं आपको टेम्प्रेरी एक्सेस टोकन के द्वारा करके बता रहा हूँ कनेक्शन, लेकिन आप जब कनेक्शन करें तो परमानेंट एक्सेस टोकन के साथ ही करें। ओके, तो मैं कॉपी करता हूँ, वापस आता हूँ Pabbly Connect पे और यहाँ टोकन वाली फील्ड पे पेस्ट कर देता हूँ। Then phone number ID, WhatsApp business account ID, ये दोनों भी मुझे यहीं पे मिल जाएंगे WhatsApp Cloud API के सेटअप पे। ये रहा फ़ोन नंबर आईडी, कॉपी किया, वापस आया, पेस्ट कर दिया। ऐसे ही बिजनेस अकाउंट आईडी कॉपी किया, वापस आया, यहाँ पे पेस्ट कर दिया। देन क्लिक करूंगा सेव पे तो मेरा कनेक्शन सक्सेसफुली हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा WhatsApp Cloud API कनेक्टेड है Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद ये सबसे फर्स्ट फील्ड आई है टेम्पलेट नेम की, तो यहाँ पे मुझसे बोल रहा है कि सर इस ऑटोमेशन में जो भी टेम्पलेट आप चूज यूज़ करने वाले हैं वो सिलेक्ट कीजिए। तो मेरी जो टेम्पलेट है उसका नाम है सब्सक्रिप्शन अंडरस्कोर एक्सपायर। इस टेम्पलेट का मैं यूज़ करने वाला हूँ इस ऑटोमेशन में, दैट्स वाई मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया है, है ना। चल के साथ ही साथ मैं आपको इंट्रोड्यूस करा देता हूँ अपनी टेम्पलेट से। इसके लिए मुझे चलना होगा व्हाट्सएप मैनेजर पे। ये है मेरा व्हाट्सएप मैनेजर, ये ओपन कहाँ से होगा वो भी बता देता हूँ। WhatsApp Cloud API के सेटअप पे आइए, नीचे स्क्रॉल कीजिए, सेकंड स्टेप के अंदर आपको ब्लू कलर में हेयर लिखा हुआ दिखेगा, आपको जस्ट इस पर क्लिक करना है और आपका व्हाट्सएप मैनेजर ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप अपनी मैसेज टेम्पलेट्स क्रिएट कर सकते हैं, है ना, जैसे कि मैंने किए हैं, ये सारी टेम्पलेट्स मैंने खुद क्रिएट की हैं, आपको भी करना होगी, है ना। टेम्पलेट के बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज और चाहिए तो WhatsApp Cloud API के सेटअप वाला फुल वीडियो देखना, उसमें मैंने थोड़ी बहुत डिटेल्स बताई हैं तो आपको क्लियरिटी आ जाएगी, ठीक है। चलिए, आ, जैसा कि मैंने बताया मैं आज जिस टेम्पलेट का यूज़ करने वाला हूँ उसका नाम है subscription underscore expire. Okay, so ये रही सब्सक्रिप्शन अंडरस्कोर एक्सपायर नाम की मेरी टेम्पलेट। ओपन करके दिखा देता हूँ। टेम्पलेट एक तरह से एक मैसेज होता है जो आपने पहले से टाइप कर रखा है और जब भी उस मैसेज की ज़रूरत पड़ रही होती है आप उस टेम्पलेट को सेलेक्ट करके सेंड कर देते हैं। तो कुछ इस तरह का ये टेम्पलेट है। यहाँ पे हेडर में मैंने जो है टेक्स्ट रखा हुआ है, है ना, योर सब्सक्रिप्शन इज एक्सपायर्ड. तो यहाँ पे जो आएगा वो आएगा नाम, है ना। ये जो वन लिखा हुआ है आप सोच रहे होंगे ये क्या है, ये है वेरिएबल। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे जो वैल्यू आएगी वो मेरे हर मैसेज में सेम नहीं रहेगी, चेंज होगी। दैट्स वाई मैंने इसको वेरिएबल बनाया है और इतना पार्ट सेम रहेगा हर मैसेज के अंदर, दैट्स वाई मैंने इसको मैनुअली लिख दिया है। तो यहाँ पे आएगा कस्टमर का नेम जिसको भी हम मैसेज सेंड कर रहे हैं उसके व्हाट्सएप पे, है ना। तो यहाँ पे नाम, ऑब्वियस सी बात है हर कस्टमर का नाम डिफरेंट होगा और वो चेंज होगा, है ना, इसीलिए मैंने इसको वेरिएबल बनाया, ठीक है। तो हेडर में मैंने टेक्स्ट रखा है। देन आ जाऊंगा बॉडी में, तो कुछ इस तरह का मैसेज रहेगा, हेलो। हेलो के बाद फिर से करली ब्रैकेट्स में वन है, वेरिएबल है, यहाँ पे भी कस्टमर का नेम आएगा। योर सब्सक्रिप्शन फॉर, यहाँ पे आएगा प्रोडक्ट का नाम, has been expired now, if you want to continue taking advantage of, यहाँ पे भी आएगा जो है डिस्क्रिप्शन आएगा हमारे प्रोडक्ट का। You can easily renew your subscription by going to, यहाँ पे आ जाएगी चेकआउट लिंक, जहाँ से वो रिन्यू कर सकता है अपना सब्सक्रिप्शन। थैंक्स, और यहाँ पे हमारी टीम का नाम और आगे टीम। ओके, सो इस तरह की ये मैंने टेम्पलेट बनाई है। आप बिल्कुल अपने अकॉर्डिंग जैसी टेम्पलेट बनाना चाहें वैसी बना सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं है, है ना। तो यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको मैसेज कुछ इस तरह का सेंड होगा, dummy user your subscription is expired, hello dummy user. Okay, तो यहाँ पे डमी यूजर जो है ये एग्जाम्पल के रूप में लिखा है, तो जिस भी कस्टमर का subscription expired हुआ होगा उसका जो भी नाम होगा वो यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, बाकी का पूरा पार्ट सेम रहेगा। योर सब्सक्रिप्शन फॉर नेटफ्लिक्स, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, तो कुछ इस तरह का यहाँ पे मैसेज सेंड होगा। तो मैंने एक टेम्पलेट सक्सेसफुली चूज कर ली है। लैंग्वेज कोड और सिलेक्टेड टेम्पलेट आईडी जो है उन दोनों को वैसा का वैसा रहने देंगे। देन रेसिपिएंट मोबाइल नंबर, यहाँ पे हमें मोबाइल नंबर ऐड करना है कस्टमर का जिसको हम WhatsApp पे मैसेज सेंड कर रहे हैं। तो मोबाइल नंबर हमें पहले ही ऊपर मिल चुका है with the help of Pabbly subscription billing. यहाँ पे हमारे सामने ये रहा कस्टमर का फ़ोन नंबर, WhatsApp नंबर। तो इसी नंबर पे मैं चाहता हूँ WhatsApp message send हो, है ना। लेकिन जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे प्लस साइन लगा हुआ है किसके अंदर, फ़ोन नंबर के अंदर। और नीचे आके मैं देखता हूँ तो यहाँ पे एक इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है साफ-साफ कि आपको country code without plus sign add करना है फ़ोन नंबर में, लेकिन हमारे पास जो फ़ोन नंबर है ऊपर वो विथ कंट्री कोड है। तो सबसे पहले तो हम उस फ़ोन नंबर को जो है स्प्लिट कर लेते हैं, उसके अंदर जो प्लस साइन है वो हटा देते हैं और बाकी का पूरा नंबर अलग कर लेते हैं। तो बहुत ही सिंपली तरीके से हम करेंगे। Pabbly Connect के ग्रेट फीचर का यूज़ करेंगे इसके अंदर, जिसका नाम है टेक्स्ट फॉर्मेटर। उसके अंदर हम एक फीचर का यूज़ करेंगे स्प्लिट टेक्स्ट का, ओके। उससे हम स्प्लिट कर देंगे टेक्स्ट को। तो यहाँ पे सर्च किया, टेक्स्ट फॉर्मेटर को चूज कर लिया। देन एक्शन इवेंट में चूज करूंगा स्प्लिट टेक्स्ट को, ओके। सो चूज कर लिया स्प्लिट टेक्स्ट को, देन क्लिक करूंगा कनेक्ट पे, ओके। देन यहाँ पे टेक्स्ट टू स्प्लिट के अंदर मुझे वो टेक्स्ट ऐड करना है जिसको मुझे स्प्लिट करना है। तो वो टेक्स्ट मुझे ऊपर मिल जाएगा कहाँ से, Pabbly subscription billing से। तो ये रहा फ़ोन नंबर। इस फ़ोन नंबर को इस ब्लैंक फील्ड में ऐड करने के लिए मैं एक टेक्निक का यूज़ करूंगा जिसको हम कहते हैं मैपिंग। मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजिली ऐड कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको अभी करके दिखाता हूं। आपको जस्ट क्लिक करना होता है ब्लैंक फील्ड पे, नीचे आपकी प्रीवियस स्टेप का ऑप्शन आने लगता है जो कि है हमारी Pabbly subscription billing trigger application. Click करेंगे उसके ऊपर सारा डेटा ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हमें फाइंड करना है फ़ोन नंबर, सर्च करूंगा फ़ोन तो यहाँ पे फ़ोन नंबर आ जाएगा। क्लिक करके इसको यहाँ पे ऐड कर दूंगा। तो ये जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसी को मैपिंग कहते हैं। जितनी इजी और सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब किसी दूसरे कस्टमर का subscription expired होगा तो ऑब्वियस सी बात है उस कस्टमर का फ़ोन नंबर डिफरेंट होगा, हर कस्टमर का फ़ोन नंबर डिफरेंट होगा। दैट्स वाई मैंने ये नंबर यहाँ पे मैप किया है। तो अगली बार जब ये प्रोसेस ऑटोमेटिकली रन करेगी तो जो भी कस्टमर का फ़ोन नंबर होगा वो ऑटोमेटिकली इस ब्लैंक फील्ड में आके ऐड हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो ऑटोमेटिकली डेटा फिल करवाने के लिए मैप करना बहुत ज़रूरी है। दैट्स वाई मैंने यहाँ पे डेटा मैप कर दिया है, है ना। तो अब आ जाऊंगा नीचे, सेपरेटर हमें क्या बनाना है, प्लस को हम सेपरेटर बना देते हैं, है ना, ये आगे जो प्लस लगा हुआ है। देन हम यहाँ पे सेगमेंट चूज कर लेंगे लास्ट, ओके। देन उसके बाद जैसे ही मैं सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे क्लिक करूंगा तो प्लस साइन हट जाएगा और बाकी का पूरा नंबर मुझे सक्सेसफुली मिल जाएगा। अब ये मैं फ़ोन नंबर सक्सेसफुली मैप कर सकता हूं अपने WhatsApp Cloud API के अंदर, ओके। तो मैप करने से पहले हमें एक बार रिफ्रेश करना होगा अपने WhatsApp Cloud API को, क्योंकि हमने ऊपर एक स्टेप ऐड की है।
रिफ्रेश करने के लिए कनेक्टेड पे क्लिक करके जस्ट सेव पे क्लिक कर दूंगा तो ये रिफ्रेश हो जाएगा, है ना। तो जैसा कि आप देख रहे हैं हो गया है। देन नीचे आके अब मैं यहाँ पे डेटा मैप कर दूंगा, रेसिपिएंट का मोबाइल नंबर जैसा कि नीचे दिया था with country code without plus sign. Okay, so यहाँ पे मुझे जो with country code without plus sign phone number मिलेगा वो टेक्स्ट फॉर्मेटर से मिलेगा। क्लिक करूंगा, ये रहा फ़ोन नंबर, क्लिक करके मैप कर दूंगा, सिंपल। देन अब आ जाता हूँ हेडर फील्ड वन पे। तो ये क्या है और ये बॉडी फील्ड वन टू थ्री फोर ये क्या है? ये सारे जो हमने वेरिएबल्स बनाए थे हमारी टेम्पलेट में जो मैंने आपको दिखाए थे, एक ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, तो ये सारे वेरिएबल्स हैं, है ना। तो हमें इन टेम्पलेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो डेटा आएगा वो इन ब्लैंक फील्ड्स में ऐड करना है, मैप करना है। ओके, सो हेडर फील्ड वन के अंदर मुझे कस्टमर का नेम मैप करना है। मैप इसलिए करना है क्योंकि कस्टमर का नेम चेंज होगा, है ना। तो यहाँ पे मैं आ जाता हूँ और कस्टमर का नेम मुझे मिल जाएगा Pabbly subscription billing से। यहाँ से मैं सर्च करूँगा नेम, तो यहाँ पे मेरे सामने नेम आ जाएंगे। ओके, सो ये रहा first name, okay demo, then space देके लास्ट नेम यहाँ पे मैं सर्च करूंगा तो ये मिल गया मुझे last name demo customer. Okay, then body field one, okay so body field one हमारी ये रही, इसके अंदर भी हमें नाम ही मैप करना है कस्टमर का, तो यहाँ पे भी सिंपली मैं नाम मैप कर दूंगा नेम। ओके, सो ये रहा first name demo, then space देके इसी तरह से last name customer. Okay, last name, okay so ये मैप कर दिया मैंने, सिंपल। देन आ जाता हूँ बॉडी फील्ड टू पे। तो क्या है बॉडी फील्ड टू में हमें क्या करना है, योर सब्सक्रिप्शन फॉर प्रोडक्ट का नाम हमें यहाँ पे ऐड करना है। तो प्रोडक्ट का नाम हम मैनुअली यहाँ पे ऐड कर देंगे क्योंकि एक ही पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए हम ये ऑटोमेशन सेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो नेट्रिक्स हमारा जो प्रोडक्ट है उसी के लिए हमने ऑटोमेशन सेट किया है, दैट्स वाई मैंने इसको यहाँ पे मैनुअली लिख दिया, क्योंकि यहाँ पे जो हमारे सामने यहाँ पे जो मैसेज सेंड होगा तो यहाँ पे आएगा नेट्रिक्स, तो ये हर मैसेज में सेम रहेगा, यहाँ पे जो नाम आएगा, जो प्रोडक्ट का नाम है वो सेम रहेगा। दैट्स वाई मैंने इसको मैनुअली लिख दिया। तो आप भी जो आपकी प्रोसेस में पार्ट जो प्रोसेस सेम रहने वाली है उसको आप मैनुअली कर सकते हैं और जो डेटा चेंज होगा उसको आपको मैप करना है, ठीक है। तो आ जाऊंगा नीचे बॉडी फील्ड थ्री में हमें यही डेटा कॉपी करके मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ओके, है ना, मैनुअली ही, क्योंकि क्या है बॉडी फील्ड थ्री के अंदर कस्टमर हमारे प्रोडक्ट का description, if you want to continue taking advantage of advantage of watching online movies and episodes, okay, है ना। तो यहाँ पे ये ऐड कर दिया मैंने, है ना। बॉडी फील्ड फोर के अंदर हमें क्या करना है, चेकआउट पेज जो है अपना ऐड करना है। ओके, सो चेकआउट पेज क्यों ऐड करना है, तो यहाँ पे हमने जैसे कि लिखा you can easily renew your subscription by going to, है ना, तो यहाँ पे लिंक हम ऐड कर देंगे तो कस्टमर उस पर जैसे ही क्लिक करेगा तो वो सीधे चेकआउट पेज पे पहुंच जाएगा। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, चेकआउट का जो पेज है हमारा उसका लिंक यहाँ पे लगा देता हूँ, प्रोडक्ट्स पे जाता हूँ ओके, देन यहाँ पे चेकआउट का जो लिंक है उसको कॉपी कर लेता हूँ, ओपन कर लेता हूँ सबसे पहले तो, और यहीं से इसको कॉपी कर लेता हूँ। ओके, सो यहाँ से मैंने इसको कॉपी कर लिया, आता हूँ Pabbly Connect पे वापस और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, सिंपल। देन यहाँ पे आऊँगा बॉडी फील्ड 5 के अंदर। तो बॉडी फील्ड 5 के अंदर क्या करना है हमें, यहाँ पे अपनी कंपनी का नाम लिखना है। ओके, सो कंपनी का नाम भी सेम रहेगा, हर मैसेज में चेंज नहीं होगा, दैट्स वाई इसको कॉपी करके मैं सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। देन अब मैं क्लिक करूंगा save and send test request पे। तो जैसे ही मैं save and send test request पे क्लिक करूंगा, डेमो कस्टमर को उनके WhatsApp अकाउंट पे मेरी तरफ से एक WhatsApp message, एक टेस्ट WhatsApp message send हो जाएगा, जो कि इस बात का प्रूफ होगा कि हमारा ऑटोमेशन सेट हो गया है। तो डेमो कस्टमर का जो WhatsApp वेब है वो मैंने अपने पीसी में ऑलरेडी ओपन करके रखा हुआ है ताकि आपको दिखा पाऊँ कि यहाँ पे तुरंत एक मैसेज आएगा। ओके, तो चलता हूँ Pabbly Connect पे और जाके चेक करता हूँ, क्लिक करता हूँ save and send test request पे। देन हम आके चेक करेंगे कि Pabbly Connect यहाँ पे WhatsApp पे कोई मैसेज रिसीव होता है या नहीं। सो ये रहा save and send test request पे क्लिक किया मैंने सक्सेसफुली, और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है सक्सेसफुली। ओके, चल के चेक करते हैं कि WhatsApp पे कोई मैसेज आया कि नहीं डेमो कस्टमर के पास। यस, एक मैसेज रिसीव हुआ है, ओपन करके दिखा देता हूँ। Demo customer, your subscription is expired. Hello demo customer, your subscription for Netflix has been expired now. If you want to continue taking advantage of watching online movies and episodes, you can easily renew your subscription by going to this link. Okay, thanks Netflix team. एकदम परफेक्ट मेरे पास यहाँ पे एक मैसेज आ गया जिस तरह का मैसेज मैं चाह रहा था, और इस मैसेज की प्रेजेंस बता रही है कि मैंने अपना ऑटोमेशन सक्सेसफुली सेट कर दिया है, ऑटोमेट हो चुके हैं दोनों एप्लीकेशंस। हमें जस्ट आके अब क्लिक करना है सेव पे, और अभी हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरी प्रोसेस अब ऑटोमेटिकली होगी। क्या होगा ऑटोमेटिकली मैं आपको बता देता हूँ। अब जब भी हमारे Pabbly subscription billing के अंदर जो मेरा नेटफ्लिक्स वाला प्रोडक्ट है उससे रिलेटेड किसी भी कस्टमर का जो अकाउंट है वो एक्सपायर होगा, subscription expire होगा, तो ऑटोमेटिकली Pabbly Connect उस कस्टमर को इंस्टेंटली उसके WhatsApp पे एक इस तरह का मैसेज सेंड कर देगा ऑटोमेशन की हेल्प से, है ना, कि आपका जो सब्सक्रिप्शन है वो एक्सपायर हो गया है, आप उसको रिन्यू कर सकते हैं इस लिंक पे जाके, थैंक्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो ये पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है, और अब हमारे इन्वॉल्वमेंट की इसमें कोई भी ज़रूरत नहीं है। मैं आपको एक सजेशन और देता हूँ कि आप अपना जब प्रोडक्ट क्रिएट कर रहे हो, जो भी आपका प्रोडक्ट है, तो उसमें जब आपका चेकआउट जो पेज है उसमें जब आप कस्टमर का नंबर जब ले रहे होते हैं तो उसमें एक इंस्ट्रक्शन लगा दीजिएगा कि country code with country code अपना मोबाइल नंबर ऐड करें एंड विदाउट प्लस साइन। तो आपको ये वाली स्टेप ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जो हमने यहाँ पे स्प्लिट किया है ना, तो पहले से ही कस्टमर प्लस ऐड नहीं करेगा, सिर्फ 91 ऐड करेगा, तो ये वाली प्रोसेस हमें नहीं करना पड़ेगी। अगर ऐसा नहीं है आपके साथ तो ये वाली प्रोसेस आप कर लेना, नो प्रॉब्लम। ओके, तो जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है ये प्रोसेस होती रहेगी, है ना। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के।
जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या फिर आप मुझसे या मेरी टीम से बात करना चाहते हैं तो यहाँ दी गई लिंक पे, जैसा कि आप देख रहे हैं पैबली फॉरम का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, यहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस, क्वेरीज जो भी आपको पूछना है वो आप पूछ सकते हैं। सेकंड थिंग, अगर आपको Pabbly Connect की प्राइस जाननी है तो इस लिंक पे जाके चेक कीजिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you.